हेलो दोस्तों, तो आप सभी जानते हैं कि CSAS के पोर्टल जो है निकल चुके हैं और इस वीडियो के अंदर मैं उसी के बारे में बात करूंगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट जो है कमेंट कर रहे थे CSAS portal के बारे में कि इसमें क्या चीज़ें हैं, स्पेशली जो हमारे BFA के स्टूडेंट हैं, क्योंकि हमारा चैनल BFA के ऊपर है तो हम उसी के ऊपर ही जो है बात करेंगे। और ये जो CSAS portal है ये है क्या चीज़, जो कन्फ्यूजन है वो बता देता हूँ मैं आपको, जो भी कन्फ्यूजन हो रही है। और CSAS जो पोर्टल है और CUET का जो एग्ज़ाम दिया था, इसमें क्या डिफरेंस है बेसिकली, ठीक है। अब जो देखो CUET का जो पोर्टल था ना, जो CUET का फॉर्म था, अब उसमें क्या था कि उसमें मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ आती हैं, ठीक है, बहुत सारी यूनिवर्स यूनिवर्सिटीज़ के लिए वो एग्ज़ाम होता है। लेकिन जो CSAS portal है बेसिकली जो आपका DU के जो काउंसलिंग जो प्रोसेस स्टार्ट हुआ है अभी, DU का काउंसलिंग प्रोसेस, इसमें ये जो पोर्टल है CSAS portal, ये बेसिकली इसमें सिर्फ delhi university की जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ है ना वो सभी आते हैं। अभी जैसे हम BFA वाले जो हैं, ठीक है, वो जो कॉलेज है ना, कॉलेज ऑफ आर्ट, दिल्ली का जो कॉलेज ऑफ आर्ट है, ये DU का कॉलेज है, ठीक है, तो ये DU के अंडर आता है, तो यानी कि इसलिए आपको CSAS का पोर्टल जो है फिल करना पड़ रहा है। दूसरी चीज़, अगर आप कोई और डिग्री में इनरोल कर रहे हो, BA वगैरह दूसरी जितनी भी डिग्रीज़ हैं उसमें अगर आप इनरोल कर रहे हो तो उसमें भी जो है आपको ये पोर्टल जो है ज़रूरत है, क्योंकि जितनी भी delhi university के जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं या कॉलेजेस हैं, ये उसके लिए पोर्टल है आपका। I hope कि ये जो कन्फ्यूजन है ये दूर हो गई होगी अब कि CUET में और इसमें क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो जो delhi university में नहीं आते हैं, ठीक है, जैसे कि और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, ये सब जो यूनिवर्सिटीज़ हैं ये बेसिकली delhi university में नहीं आते हैं, तो ये CSAS portal के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। दूसरी चीज़, अब हम आगे चलते हैं, तो ये आपको फॉर्म कैसे फिल करने हैं, ठीक है, इसकी मैं थोड़ी डिटेल दे देता हूँ। CSAS के जो पोर्टल है, पोर्टल में जाके वो कैसे फॉर्म को फिल करना है, इसकी डेट वगैरह क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले इसकी डेट देख लेते हैं। डेट जो है इसकी बड़ी कंफ्यूजिंग सी इन्होंने दे रखी है, और क्योंकि जो delhi university है इसने एग्जैक्ट नहीं बताया कि ये डेट है आपकी, लेकिन हम एक एस्टिमेट लेके चल सकते हैं कि आपकी जो डेट होगी वो 30 जून 28 जून के करीब करीब मान सकते हो। ये एक एस्टिमेट है, ऑफिशियल डेट नहीं है, ठीक है। सो इसके अराउंड, क्योंकि आपका जो रिज़ल्ट आएगा ना, CUET का जो रिज़ल्ट आएगा, ठीक है, उसके आ, उसके अराउंड ही आप मान सकते हो, तो वो भी आपका इसी बीच में कुछ कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं ये जो CSAS का जो पोर्टल है ये बेसिकली आपके तीन फेज़ में होगा, ठीक है, 1 2 3। अभी जो अभी क्या चल रहा है, अभी आपका पहला फेज़ चल रहा है, तो पहले फेज़ में आपका रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है। और दूसरा जो तीसरा दूसरा जो फेज़ है उसके अंदर बेसिकली आपकी और दूसरी चीज़ें होंगी, ठीक है, सब्जेक्ट मैपिंग वगैरह ये सब चीज़ें दूसरे तीसरे पोर्टल के अंदर आपकी होंगी। और जो दूसरा पोर्टल है ये आपका जब आपका रिजल्ट वगैरह आ जाएगा CUET का, ये तब आपका जो है ओपन होगा। अब बेसिकली जो अब हमारा पहला पोर्टल है उसको हम पहला जो फेज़ है जैसे, ठीक है, तीन फेज़ में डिवाइडेड है ये, तो अभी जो पहला फेज़ है उसके बारे में हमें ज़रूरत है, तो उसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं।
और जो दूसरा फेज़ है, तीसरा फेज़ है, वो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हैं, ठीक है। ये वाला फेज़ तो बहुत ईजी है, पहला वाला, तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है, जब भी वो फेजेस वगैरह अनाउंस होते हैं। सो, जो पहला फेज़ है उसमें बेसिकली आपका रजिस्ट्रेशन वगैरह होगा, और रजिस्ट्रेशन में जो आपका सी यू टी का जो आपने फॉर्म भरा था ना, जब आप उसको भरोगे तो वैसा ही फॉर्म है, ठीक है, वैसा ही कुछ कुछ है, सिंपल सा। उसमें जब आप भरोगे तो सी यू टी के एप्लीकेशन से ही आप उसको भरोगे, ठीक है, सी यू टी का जो भी आपका होता है। उसके बाद फिर आप जब आप उसमें अपनी ईमेल, ओ टी पी ये सब डालोगे तो आपके ईमेल पे बेसिकली ओ टी पी आएगा, तो वहाँ पे आपको न्यू पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। न्यू पासवर्ड क्रिएट करने के बाद फिर आप दोबारा लॉगिन करोगे, फिर उसमें जाके आप जो है भरोगे। अब उसमें क्या है, जो अभी आपके नाम वगैरह थे, जो कि बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, नाम, ईमेल हो गया आपके, ठीक है, वो आपके चेंज नहीं होंगे, ठीक है, वो आपको सी यू टी के फॉर्म से ही उठा लेगा वो कुछ जो डिटेल्स होंगी। उसके बाद जैसे कि आपके कुछ सब्जेक्ट्स वगैरह हैं, जैसे कि बहुत से स्टूडेंट ने अभी आ, बाद में जैसे कि आप अप्लाइड आर्ट में आपको चेंज करना है या फिर आपको स्ट्रीम्स बेसिकली चेंज करनी है, वो सब आप चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारे चेंजेस आप इसमें कर सकते हो, सब्जेक्ट वगैरह से रिलेटेड और भी दूसरे जो चेंजेस हैं वो सारे आप चेंजेस इसके अंदर आराम से कर सकते हो, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे आगे की जानकारी ले लेते हैं इसके बारे में। तो इसकी जो फ़ीस वगैरह है उसके बारे में मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ, और पहले तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म के बारे में बता देता हूँ, फिर उसके बाद थोड़ा सा फ़ीस को एक्सप्लेन कर दूंगा मैं। देखो, रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपने नाम, ईमेल ये सब ईजिली भर दिया, ठीक है। उसके बाद अगर आपका ट्वेल्थ का रिज़ल्ट आ गया है तब आप ट्वेल्थ का रिज़ल्ट भर दोगे उसके अंदर। अगर नहीं आया तो उसके अंदर अवेटेड या फिर जो उसके नीचे के जो ऑप्शंस होते हैं वो आप चूज़ कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं इसके में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो है हम भरेंगे। डॉक्यूमेंट्स में आपको बेसिकली फ़ोटो, सिग्नेचर, ये छोटे मोटे डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको भरने होंगे। उसके बाद जो आपका फ़ीस वगैरह है वो मैं आपको बताता हूँ। फ़ीस आपको सबसे लास्ट में पे करनी है, और फ़ीस आपकी जो रहेगी, जो और दूसरे सब्जेक्ट हैं उनकी पहले बता देता हूँ, उनकी सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, डेढ़ सौ के अराउंड रहती है, ठीक है। अब जो बी एफ ए वाले स्टूडेंट है ना, उनकी फ़ीस फोर हंड्रेड है, ठीक है। ध्यान से बताता हूँ, फोर हंड्रेड आपकी फ़ीस होगी। अब बहुत से स्टूडेंट इस चीज़ से ऑफेंड हो रहे हैं कि हमारी फ़ीस इतनी ज़्यादा क्यों है, क्योंकि Artist ज़्यादा अमीर होते हैं इसलिए उनकी फ़ीस भी ज़्यादा है, ठीक है। ये मैं मजाक कर रहा था। तो देखो, B F A, B S C, ये जो कुछ ठीक है डिग्री वगैरह ना, इनकी फ़ीस थोड़ी ज़्यादा रखी गई है, जैसे फोर हंड्रेड हो गई इसके अराउंड। अब बस यही एक डिफरेंस है, ठीक है, बी एफ ए वालों में, ठीक है। आपने डॉक्यूमेंट भी भर दिया, आपने अपनी फ़ीस रजिस्ट्रेशन वगैरह ये सब भी कर ली। तो इस लेसन को अभी बीच में रोक के एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी है मुझे। सो, जैसा कि आप जानते हो कि बी एफ ए एंट्रेंस में अब ज़्यादा टाइम नहीं रह गया है। सो उसके लिए जो हमारे बैचेज़ हैं वो ओपन है, एडमिशन ओपन है क्लासेस के लिए, तो आप इनरोल कर सकते हो क्लास में बी एफ ए एंट्रेंस की प्रिपरेशन के लिए। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही क्लासेस अवेलेबल हैं। सो आप जैसा कि आप देख सकते हो स्टूडेंट्स के काम और स्टूडेंट्स की ग्रोथ कितने हाई लेवल पे हो रही है, बिकॉज ऑफ द हमारी जो ट्रेनिंग आपको दी जा रही है बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल की वो ट्रेनिंग है जो आपको प्रोवाइड की जा रही है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों में ही। सो आप क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो बिकॉज ज़्यादा टाइम नहीं रह गया है एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए।
और अपने एग्ज़ाम को जो है क्लियर कर सकते हो। इस क्लासेस में इनरोल करने के लिए नीचे जो आपको नंबर शो हो रहा है अकेडमी का, उस नंबर पे आपको मैसेज कर देना है और आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी जो भी क्लासेस से रिलेटेड होती है। अब जो आपके कॉलेजेस वगैरह हैं ये सब कब स्टार्ट होंगे इसकी डेट मैं आपको बता देता हूँ। ये बेसिकली एस्टिमेट लेके चल सकते हो, अगस्त में आपके कॉलेज स्टार्ट हो जाएंगे, एक अगस्त या दस पंद्रह अगस्त के बीच में आपके जितने भी कॉलेजेस होते हैं ना ये सब स्टार्ट हो जाते हैं अगस्त के अराउंड, ठीक है। और जो आपके दूसरे जो सर्टिफिकेट्स होते हैं, ठीक है, जैसे कि आपके O B C, M C L, E W S, ये वाले जो सर्टिफिकेट होते हैं ये एक साल के लिए वैलिड होते हैं। तो इकतीस मार्च, ठीक है, इकतीस मार्च के बाद ये वैलिड नहीं है, तो इसको आपको बेसिकली दोबारा से जो है इनको रिन्यू करवाना पड़ेगा। और जो देखो एस सी और एस सी के जो सर्टिफिकेट होते हैं तो लाइफ टाइम वैलिड होते हैं, लेकिन जो आपके ई डब्ल्यू, ओ बी सी, ठीक है, और एम सी एल, ये वाले जो सर्टिफिकेट्स हैं, ठीक है, ये आपके एक साल तक के लिए वैलिड वैलिड है, तो इनको आपको नए बेसिकली बनवाने होंगे। सो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, तो उसके लिए आपको काफ़ी टाइम मिल रहा है, ठीक है। ठीक है, तो I hope कि अब सारी कन्फ्यूजन जो होगी वो दूर होगी होगी। दूसरी बात, फॉर्म कैसे फिल करना है वो भी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। इसमें कुछ करके दिखाने जैसा ऐसा कुछ डिफिकल्ट चीज़ नहीं है, बहुत ईजी सा फॉर्म है। जैसे कि आपने सी यू टी का भरा था, आप चाहो तो खुद भी भर सकते हो, या फिर अगर आप किसी साइबर कैफ़े में जाके भरवाना चाहो तो भी आप भर सकते हो। और एक चीज़ ध्यान रखो, जब भी साइबर कैफ़े में जाके आप किसी से फॉर्म भरवा रहे हो तो एकदम गिद्ध की तरह नज़र रखो, ठीक है, एकदम पैनी नज़र रखो कि वो बंदा क्या भर रहा है, क्या चीज़ नहीं भर रहा है। Because मेरी एक स्टूडेंट का ऐसी एक फॉर्म में कुछ मिस्टेक हो गई थी और क्योंकि उसने ध्यान नहीं दिया था, तो थोड़ा सा ध्यान रखो, गिद्ध की नज़र रखो वहाँ पर, ठीक है। दूसरी चीज़, खुद से भी फॉर्म फिल कर सकते हो, बहुत ईजी सा फॉर्म है ये। I hope कि अब कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी इस चीज़ को लेके कि जो फॉर्म है ये सी एस एस के जो पोर्टल के जो फॉर्म है, काउंसलिंग जो है डी यू की तरफ से, इसके बारे में क्या है, क्या करना है, ठीक है। जो भी कन्फ्यूजन हो रही थी, अगर अभी भी कोई कन्फ्यूजन रह रही है, ठीक है, दिमाग में, तो आप जो है कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। फॉर्म को कब फिल करना है, फॉर्म को अभी से आप फिल कर सकते हो। मेरे लगभग सभी स्टूडेंट ने जो है फॉर्म को फिल कर दिया है और आप भी जाके फिल कर सकते हो। बिकॉज देखो कॉलेज ऑफ आर्ट में बहुत से स्टूडेंट ने दिया ही है एग्ज़ाम, ठीक है। आपने कॉलेज ऑफ आर्ट का जो फॉर्म भरा ही है तो आपको इस सी एस एस का पोर्टल बनना पड़ेगा, ठीक है। चाहे आप किसी भी जगह पे हो, ठीक है, कहीं किसी भी जगह से आप बिलोंग करते हो, बनारस के हो या कहीं के भी हो, तब भी आपको सी एस एस फॉर्म जो है फिल करना पड़ेगा। क्योंकि आप अगर आपने delhi university के लिए अप्लाई किया तो कॉलेज ऑफ आर्ट के लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो ये मैं स्पेसिफिकली जो हमारे बी एफ ए के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ स्पेसिफिकली, तो इसलिए मैं बार बार बी एफ ए का जिक्र कर रहा हूँ। अदरवाइज़ जो दूसरे कॉलेजेस हैं, अगर आपने दूसरे कॉलेजेस का भी भरा है, ठीक है, और delhi university के ही हैं, तब भी आपको यही फॉर्म बेसिकली इसी पोर्टल में आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। इसके जो तीन फेजेस है काउंसलिंग के, ये आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर जो है आप कॉलेज ऑफ आर्ट का जो फॉर्म होगा, बेसिकली जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा, वो जो है हम उसके बाद देंगे, ठीक है। और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के लिए आपको अपनी तैयारी पक्की करके रखनी है। जैसा कि मैं बार बार आपसे बोल रहा हूँ कि प्रैक्टिकल एग्ज़ाम थ्योरी की तरह नहीं है जो आप एक दिन पढ़ लोगे, दो दिन पढ़ लोगे और आपको दिया दिया होगे जाके। उसके लिए आपको दो, तीन, चार, पाँच, छः महीने, साल भर तक की आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब जाके आप प्रैक्टिकल दे पाओगे, ठीक है। अगर आपको प्रैक्टिकल में कोई दिक्कत आ रही है, आप अच्छी क्लासेस चाहते हो उसके लिए, तो आप हमारी एंट्रेंस क्लासेस को आप ज्वाइन कर सकते हो। हमारी art insane अकेडमी में आपको प्रॉपर अच्छे से गाइडेंस दी जाएगी, जिसमें कि आपको मैं ही सिखाऊंगा। चाहे आपको ऑनलाइन सीखना है, चाहे आपको ऑफलाइन सीखना है, दोनों ही ट्रेनिंग आपको प्रोवाइड की जाती है और दोनों ट्रेनिंग में कोई डिफरेंस नहीं होता है, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट सोचते हैं कि ऑफलाइन ज़्यादा अच्छा सीखने को मिलता है, उससे कुछ नहीं होता। बेसिकली जो टेक्निक्स और जो आपको एडवांस टेक्निक्स आपको सिखाई जाती है ना, वो चीज़ें मैटर करती हैं, ठीक है। जो आपको टीचर सिखा रहा है वो चीज़ें मैटर करती हैं, ठीक है। तो प्रोफेशनल चीज़ें होती हैं जो आपको सिखाई जाती हैं ताकि आप अपना जो एंट्रेंस का एग्ज़ाम है, प्रैक्टिकल है, उसको आप इजीली क्लियर कर सको। अब ज़्यादा टाइम है नहीं, देखो बेसिकली जुलाई के जुलाई में आपके एग्ज़ाम होंगे प्रैक्टिकल, तो आपको उसके लिए तैयारी पक्की करके रखनी है और आप क्लासेस को ज्वाइन करके अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम को पक्का कर सकते हो और अपनी जो स्किल है ना उसको बढ़ा सकते हो। देखो ये जो स्किल है ये आपके टाइम, आपके बेसिकली लाइफ टाइम काम आने वाली चीज़ है, क्योंकि आपने कोई चीज़ सीख ली है, ठीक है। स्टिल लाइफ आपने बनानी सीख ली, कॉम्पोजिशन सीख ली, ये सिर्फ एग्ज़ाम तक काम नहीं आएगा, ये एग्ज़ाम के आगे भी काम आएगा, ठीक है। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कोई भी कन्फ्यूजन रह गई हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना अपने सभी Artist दोस्तों के साथ जो भी BFA की वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, जितने भी ग्रुप्स वगैरह हैं उसमें इसको शेयर करना, वीडियो को स्टेटस पे लगाना ताकि सब तक ये वीडियो पहुंच सके, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching guys, keep supporting and keep loving.